दिल्ली में कनहिया का दमदार भाशड प्रधान मंत्री मोधी पर कनहिया ने साधा निश्वाना पीम को दस साल में यमुना पार ले आए कहा आप साथ दो पूरी सरकार ले आएंगे उत्तर पुर्वी दिल्ली में मनुस्तिवारी और कनहिया कुमार के बीच जबरदस्त घमासान देखने को मिल रहा है कनहिया अपने हर भाशडों में पहले तुन मनुस्तिवारी को ही रखते थे लेकिन अब प्रधान मंत्रीन मोधी पर भी हमलावर हो गए है बीते दुनों ही कनहिया ने मनुस्तिवारी को डिबेट के लिए बुलाया था लेकिन अब उनों ने फिर एक बार मनुस्तिवारी के साथ ही पीयम मोधी पर जबरदस्त हमला बोला है उत्तर पुर्वी दिल्ली लोकसभा सीट से कॉंग्रेस उमिद्वार कनहिया कुमार ने कहा ये लड़ाई काम करने वाले और बदनाम करने वालों के बीच है अभी मैं केवल उमिद्वार हूँ लेकिन जनता की मोहबबत का असर देखिए कि 10 दिन के मेरे प्रचार का नतीजा ये है कि आधार्नी ये प्रधान मंतरी जो 10 साल से दिल्ली में रहते हैं उन्हें यमुना पार करने में 10 साल लगे है हम अभी केवल प्रधान मंतरी को यमुना पार लेकर आए है कि ये लडाई काम करने वाले और बदनाम करने वाले के बीच में है हमने इस छेत्र में काम किया है और हम इस छेत्र में काम करेंगे उन्होंने इस छेत्र को बदनाम किया है और इस छेत्र को वो बदनाम करेंगे इसका एक उधारन मैं आपको देना चाहता हूँ अभी तो मैं कुछ बना भी नहीं हूँ अभी तो मुझे कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया एलाइंस ने सिर्फ केंडिडेट बनाया है उत्तरपूर्वी दिल्ली का लेकिन आप असर देखिये आपकी मुहबबत का आपके आसिरवाद का आपके होसले का और आपके समर्खन का कि दस दिन के मेरे चुनावी केंपेंड का नतीजा ये है कि आदर निया पढ़ान मंत्री जी दो बार के पढ़ान मंत्री हैं दस साल से दिल्ली रहते हैं और यमना पार करने में उनको दस साल लगा है मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि आप इंडिया एलाइंस को सपोर्ट कीजिए अभी तो हम प्रधान मंत्री को यमना पार ले करके आए हैं पूरी की पूरी सरकार को यमना पार ले करके आएंगे यह हमारा आप से वादा है और जिस तरीके से वो अप्मानित करते हैं यमना पार रहने वाले लोगों को मैं तो कहता हूँ मेरा नाम कनहिया है गंगा किनारे में पैदा हुआ और यमना किनारे रहने वाले आप तमाम मतदाताओं ने जिस तरीके से मुझे गले लगाया है जिस तरीके से आपने आसिरवाद दिया है हमको पूरा भरोसा है कि यमना के किनारे रहने वाले लोगों को जो भाजपा अपमानित कर रही है आपको मालूम है जैसा के पिताजी ने अभी कहा कि इंडिया एलाइंस के जो वोटर है वो पाकिस्तानी है तो मैं पूछना चाहता हूँ कि दिल्ली में 25 साल 15 साल कॉंग्रेस पार्टी की सरकार रही 10 साल आम आद्मी पार्टी की सरकार है और या सरकार हमने EVM की चोड़ी करके नहीं आपके समर्थन से बनाई है कि नहीं बनाई है